नमस्कार दोस्तों, TPA Insights में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे paramount TPA के बारे में। paramount TPA की health insurance policy purchase करने के बाद बहुत सारे लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं होती है कि उसमें जो नेटवर्क हॉस्पिटल की लिस्ट होती है वो कैसे ढूंढे, नेटवर्क हॉस्पिटल लिस्ट क्या होती है और नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल लिस्ट क्या होती है। आज की वीडियो में डिटेल में आप लोगों को बताने वाला हूँ और कैसे आप लोग अपने जो नज़दीक में हॉस्पिटल paramount TPA से जुड़े हुए हैं, यानी कि जो paramount TPA की नेटवर्क लिस्ट के अंदर जो हॉस्पिटल है उनके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन-कौन से नज़दीक में जो हॉस्पिटल आपके लगते हैं वो paramount TPA के नेटवर्क लिस्ट में है या नहीं है। उससे क्या होगा, जो अगर paramount TPA की नेटवर्क लिस्ट में जो हॉस्पिटल होगा वहाँ पे जाके आप लोग अपना कैशलेस इलाज करा सकते हो। कैशलेस का मतलब होता है फ्री इलाज। अगर आप किसी नेटवर्क हॉस्पिटल में जाके इलाज कराते हो तो वहाँ पे आप लोगों को पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वहाँ पर आप लोगों को कैशलेस इलाज मिल जाएगा। लेकिन अगर किसी नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में आप इलाज कराते हो तो वहाँ पे आप लोगों को कैश में पेमेंट देनी होती है और बाद में अपने बिल रिम्बर्स होते हैं। तो इसलिए ज़्यादातर लोग क्या होता है कि वो अपने नेटवर्क हॉस्पिटल के अंदर जाते हैं अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए, ताकि उनको कोई पेमेंट कैश में ना देनी पड़े। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपने नेटवर्क हॉस्पिटल को ढूंढ सकते हो, अपने नज़दीक में जाके पता कर सकते हो कि कौन-कौन से हॉस्पिटल आपकी नेटवर्क लिस्ट के अंदर है जो paramount TPA से जुड़े हुए हैं। आज की वीडियो में आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर दिखा के समझाऊंगा कि कैसे आप लोग अपना स्टेट सेलेक्ट करके, अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करके, अपना जो पिन कोड होता है उससे अपने नज़दीक के हॉस्पिटल सर्च कर सकते हो, नेटवर्क हॉस्पिटल लिस्ट में देख सकते हो जो TPA से जुड़े हुए हैं, मतलब paramount TPA से जो हॉस्पिटल जुड़े हुए हैं। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिए। चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। paramount TPA की health insurance policy जो होती है उसको परचेज़ करने के बाद या कॉर्पोरेट पॉलिसी अगर आप लोगों के पास बन के आ गई है तो इसका इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं, किस हॉस्पिटल में कर सकते हैं, इसका पता करने के लिए हमें नेटवर्क हॉस्पिटल लिस्ट का पता होना बहुत ज़रूरी होता है। नेटवर्क हॉस्पिटल लिस्ट होती है paramount TPA के साथ जितने भी हॉस्पिटल जुड़े हुए हैं वो एक नेटवर्क है। उस नेटवर्क बहुत सारे हॉस्पिटल paramount TPA से जुड़े हुए होते हैं, उसी को एक नेटवर्क हॉस्पिटल की लिस्ट बोलते हैं। तो उसके बारे में हम कैसे पता कर सकते हैं कि जिस हॉस्पिटल में हम अपना इलाज करा रहे हैं वो paramount TPA की नेटवर्क लिस्ट में है या नहीं है।
नेटवर्क हॉस्पिटल में इलाज कराने से सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि वहाँ पे हमें कैशलेस इलाज मिल जाता है। कैशलेस का मतलब ये होता है कि वहाँ पे हमें इलाज कराते टाइम कोई भी पेमेंट नहीं देनी होती है, क्योंकि हमारा कार्ड वहाँ पे अप्लीकेबल होता है। जो paramount TPA का हेल्थ कार्ड होता है या हेल्थ पॉलिसी होती है वो उस हॉस्पिटल में अप्लीकेबल होगी तो ही हमें वहाँ पे कैशलेस इलाज मिलेगा। तो इसलिए नेटवर्क हॉस्पिटल लिस्ट का पता होना सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं है जिनके पास paramount TPA की पॉलिसी है। तो उन सभी लोगों को मैं ये आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने नज़दीक में, अपने स्टेट में या अपने डिस्ट्रिक्ट में एक अच्छा हॉस्पिटल ढूंढ सकते हो अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए, ताकि आप लोगों को कैशलेस इलाज मिल जाए और कोई पेमेंट भी ना देनी पड़े। क्योंकि पता ना होने की वजह से, बहुत सारे लोगों को पता ना होने की वजह से कि ये हॉस्पिटल नेटवर्क हॉस्पिटल में है या नहीं है paramount TPA के, पता नहीं होने की वजह से वो पेमेंट दे देते हैं या किसी नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में अपना इलाज कराने चले जाते हैं। तो आप लोगों को जागरूक होना है, क्योंकि आप लोग पैसे तो दे ही रहे हो paramount TPA को, तो उसका बेनिफिट भी तो आप लोगों को लेना चाहिए। चाहे आपको इलाज कराना हो या ना कराना हो, किसी को ज़रूरत पड़ती हो या ना पड़ती हो, लेकिन अपने हॉस्पिटल आसपास के नज़दीक के ढूंढ के आप लोगों को रखना चाहिए, क्योंकि मेडिकल इमरजेंसी आज के टाइम में किसी के साथ भी हो सकती है। तो आगे की वीडियो में आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर लेके जाऊँगा और वहाँ पे paramount TPA की जो वेबसाइट है वहाँ पे आप लोगों को अपना नज़दीक में जो हॉस्पिटल है वो कैसे ढूंढना है, कैसे पता करना है, वो पूरा प्रोसेस आपको स्क्रीन के ऊपर समझाऊंगा। तो चलिए वीडियो को मैं दिखाता हूँ आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर। आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर paramount TPA का हेल्थ कार्ड खुला हुआ है। इस हेल्थ कार्ड को दिखाने का मकसद मेरा ये है कि आप लोग अपने हेल्थ कार्ड में अपना TPA और इंश्योरेंस कंपनी कैसे ढूंढ सकते हो। तो इस वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को कि कैसे नेटवर्क हॉस्पिटल भी ढूंढने हैं। नेटवर्क हॉस्पिटल तब ढूंढ पाओगे तब आप लोगों को ये पता होगा कि हमारी इंश्योरेंस कंपनी कौन सी है और TPA कौन सा है। TPA अलग होता है, इंश्योरेंस कंपनी अलग होती है। तो इसके अंदर देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है इफ्को टोक्यो जनरल इंश्योरेंस। तो ये तो हो गई है इंश्योरेंस कंपनी जो इफ्को टोक्यो है। और जो paramount TPA है उसका लोगो देखो यहाँ नीचे लगा हुआ है। ये जो लास्ट में देखिए यहाँ पे paramount TPA का जो लोगो लगा हुआ है, paramount Health लिखा हुआ है। तो नीचे जो लिखा हुआ होगा वो TPA लिखा होगा और ऊपर जो लिखा होता है वो वहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी होती है। तो इसकी इंश्योरेंस कंपनी इफ्को टोक्यो है। इसकी जो इंश्योरेंस कंपनी देखिए ये इंश्योरेंस कंपनी इफ्को टोक्यो होगी है और ये इसका पैरामाउंट का जो TPA है वो यहाँ लिखा हुआ है। इसमें यहाँ पे पेशेंट का नाम लिखा था जो मैंने ब्लर कर दिया है। उसके बाद यहाँ कॉर्पोरेट कार्ड है ये, तो यहाँ पे कंपनी का नाम लिखा हुआ था जिस प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं। पेशेंट की एज लिखी हुई थी, यहाँ एम्प्लॉय कोड लिखा हुआ था यहाँ पे, और P H S I D number जो होता है वो यहाँ मेंशन था इस पेशेंट का। और जो इसकी वैलिडिटी है ये वैलिडिटी लिखी हुई थी इस कार्ड की कि कब तक वैलिड है। तो ये paramount TPA का हेल्थ कार्ड था। अब आगे मैं आप लोगों को स्क्रीन पे दिखाऊंगा कि कैसे आप लोग अपना जो नेटवर्क हॉस्पिटल है paramount TPA से जितने भी हॉस्पिटल जुड़े हुए हैं उनका जो नेटवर्क है वो कैसे आप लोग ढूंढ सकते हो। हमें गूगल क्रोम में आ जाना है और यहाँ पे paramount TPA यहाँ पे सर्च करना है। जैसे हम paramount TPA सर्च करेंगे तो ये वेबसाइट खुल के आएगी। सबसे पहले इस पर हमें क्लिक करना है और इसको डेस्कटॉप साइड में कर लेना है। डेस्कटॉप साइट पे ये अच्छे से खुल पाएगी, हो सकता है पहले से ही मैंने कर रखी हो आप लोगों के लिए। डेस्कटॉप साइट में खुली हुई है। यहाँ पे थ्री डॉट देखिए, यहाँ पे ये जो थ्री डॉट है इन पे हमें इस पे क्लिक करना है। ये जो थ्री डॉट है, जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये नेटवर्क हॉस्पिटल लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पे ये नेटवर्क हॉस्पिटल पे हमें क्लिक करना है। ये यहाँ पे नेटवर्क हॉस्पिटल पे क्लिक किया। नेटवर्क हॉस्पिटल पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले जो ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे हॉस्पिटल नेटवर्क, मतलब जो हॉस्पिटल का जो नेटवर्क है वो यहाँ पे खुल जाएगा जब आप इस पर क्लिक करोगे। तो हमें यहाँ पे क्लिक करना है और ये हमारे सामने लिस्ट खुल के आ जाएगी। अब मतलब वो वो पेज खुल के आ गया जहाँ पे हम अपना नेटवर्क हॉस्पिटल ढूंढ सकते हैं। देखिए सबसे पहले इसमें आ रहा है स्टेट, हमें स्टेट सेलेक्ट करना है। मान के चलो हमें यहाँ छत्तीसगढ़ सर्च कर लिया, छत्तीसगढ़ सेलेक्ट कर लिया, सर्च नहीं सॉरी। इसके बाद सिटी, सिटी हम कर लेते हैं इसकी रायपुर। और उसके बाद इंश्योरेंस कंपनी, इंश्योरेंस कंपनी हम जो इफ़को टोक्यो जो इंश्योरेंस कंपनी थी उसी का ही सर्च करके देख लेते हैं। इफ़को टोक्यो यहाँ पे आ गया। इसके बाद हमें पॉलिसी टाइप, ग्रुप पॉलिसी होती है जो कॉर्पोरेट पॉलिसी होती है। जो कार्ड मैंने दिखाया था वो ग्रुप पॉलिसी ही थी, वो ग्रुप मतलब कॉर्पोरेट, और जो इंडिविजुअल मतलब जो हम पॉलिसी खुद कराते हैं। तो हमें यहाँ पे जो भी सेलेक्ट करना है उसी टाइप के खुल के आ जाएंगे। तो ग्रुप पॉलिसी हमने सेलेक्ट की। यहाँ पे ग्रुप कोड मैंडेटरी नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हो। यहाँ पे हम सबमिट करेंगे तो उसके बाद क्या है कि नीचे जो है ये हमारे सामने हॉस्पिटल खुल के आ गए, जैसे Arogya hospital near Ashok tower Raipur. ये रायपुर के जितने भी हॉस्पिटल हैं जो paramount TPA से जुड़े हुए हैं वो खुल के आ गए। नीचे पांच पेज तक खोल सकते हो, सेकंड पेज पे जाओगे तो दूसरा पेज खुल के आ जाएगा। इसमें देखिए ये और हॉस्पिटल आ गए। ऐसे ही आप और अपना जो लोकेशन है दूसरी लोकेशन पे आप लोग देख सकते हो। जैसे गुजरात में मैंने सेलेक्ट करना है और सिटी अहमदाबाद, तो अहमदाबाद में इंश्योरेंस कंपनी अब दूसरी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आदित्य बिरला कर लेते हैं, यहाँ पे आदित्य बिरला पॉलिसी होल्डर, यहाँ पे हम इंडिविजुअल कर लेते हैं। इंडिविजुअल कॉर्पोरेट वो तो जब अगर नेटवर्क हॉस्पिटल में होगा तो दोनों तरह के ही पेशेंट ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम सबमिट करेंगे।
तो यहाँ पे आपके सामने जो दो सौ नवासी हॉस्पिटल टोटल दिखा रहा है यहाँ पे, टोटल हॉस्पिटल फाउंड। इसमें देखिए यहाँ पे एडवांस ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल अहमदाबाद, ये हॉस्पिटल का नाम है, ये एड्रेस है और ये सिटी है। ऐसे इसमें देखिए नीचे सारे अहमदाबाद के हॉस्पिटल जितने भी हैं, नीचे बहुत सारे पेजेस दिए हुए हैं। देखिए यहाँ पे ये दस पेज से ज़्यादा आगे भी खोल सकते हो। ऐसे ही अपना आप अपना स्टेट सेलेक्ट करके, अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करके और अपने नज़दीक में जो हॉस्पिटल है उनको आप ढूंढ सकते हो। इंडिविजुअल पॉलिसी सेलेक्ट करके या कॉर्पोरेट पॉलिसी करके आप सेलेक्ट कर सकते हो। और इसमें एक ऑप्शन इंश्योरेंस कंपनी का है, जो मैंने हेल्थ कार्ड पे आप लोगों को समझा दिया है कि कैसे आप लोगों को अपनी health insurance policy मतलब पॉलिसी के अंदर health insurance कंपनी कैसे ढूंढनी है और जो TPA है वो कैसे ढूंढना है। तो इस वीडियो में इतना ही कि कैसे आप लोग अपना नेटवर्क हॉस्पिटल पता कर सकते हो। तो आज की वीडियो मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे आप लोग घर बैठे-बैठे अपने मोबाइल से अपने नेटवर्क हॉस्पिटल की लिस्ट ढूंढ सकते हो जो paramount TPA से जुड़े हुए हॉस्पिटल हैं। नेटवर्क हॉस्पिटल का पता होना आज के टाइम में बहुत ज़रूरी है। सभी इंश्योरेंस कंपनी या TPA के जो भी नेटवर्क लिस्ट में हॉस्पिटल जुड़े होते हैं उनके बारे में आप लोगों को जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। आज की वीडियो में मैंने paramount TPA के बारे में बताया। आगे आप लोगों को इस चैनल के ऊपर बहुत सारी इंश्योरेंस कंपनी या TPA के बारे में पता लगेगा कि किन किन हॉस्पिटल से वो जुड़े हुए हैं या कौन कौन से हॉस्पिटल उनके नेटवर्क से जुड़े हुए हैं। तो आगे की बहुत सारी वीडियो फ्यूचर में आने वाली हैं। तो आज की वीडियो में मैं सिर्फ paramount TPA के बारे में आप लोगों को बताया। तो वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो और हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। आप लोग चैनल को सपोर्ट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। paramount TPA के जितने भी पॉलिसी होल्डर हैं, चाहे वो इंडिविजुअल पॉलिसी होल्डर हो या कॉर्पोरेट पॉलिसी होल्डर है, उन सभी के साथ ही वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। कॉर्पोरेट के जो एम्प्लॉय होते हैं, कॉर्पोरेट पॉलिसी के जो एम्प्लॉय होते हैं, उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है और बहुत सारे लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं है। तो कोई सीनियर पर्सन भी अगर जो paramount TPA से जुड़ा हुआ है तो अपने साथी लोगों से ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो लोग इस चीज़ का बेनिफिट ले सकें और अपने कार्ड का सही तरीके से इस्तेमाल कर सकें। paramount TPA को लेके मैंने बहुत सारी वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पे डाली हुई है, उन वीडियोज़ को देख के भी आप बहुत सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हो। आगे की वीडियो भी मैं ऐसे ही लेके आने वाला हूँ जिससे आप लोगों को बहुत सारी हेल्प मिले। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।